अरे बाप रे बाप, बोले थे ना कि Sent up Exam को हल्के में नहीं लेना, मजाक में नहीं लेना है तो पड़ जाएगा भारी, और वही हुआ है। कॉपी जो है पहुंच रहा है बोर्ड ऑफिस ही, कॉपी आपका बोर्ड ऑफिस पहुंचने लगा है। जो भी सेंटअप परीक्षा के एग्जाम दिए थे 2022 में, जिस स्कूल कॉलेज का Sent up Exam संपन्न हो गया है, बोर्ड ऑफिस पहुंचने लगा है कॉपी, ठीक है। और इसके साथ ही बड़ी अपडेट है कि लाखों छात्रों की कॉपी जो है फटाफट रिजेक्ट हो रही है। यानी पहले मैं बताया था जब Sent up Exam हो रहा था कि इस बार Sent up Exam हल्के में नहीं लीजिएगा, पिछली की तरह साल की तरह इस बार कोरोना का गाइडलाइन या लॉकडाउन जैसा संभावना नहीं था, ठीक है। लेकिन सभी छात्रों ने, बहुत सारे छात्रों जो ऐसा थे कि Sent up Exam पे पहुंचे ही नहीं, ठीक है, वो तो पहले ही बाहर है भाई, और लेकिन जो पहुंचे हैं उनकी कॉपियां भी जो है पहुंचने लगी है बोर्ड ऑफिस, यानी पहुंचे Sent up Exam तो कॉपी पहुंची है बोर्ड ऑफिस, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या मजाक लेना कैसे भारी पड़ गया है। बहुत लोग क्या किए कि एक एग्जाम देने गए और दूसरे में सो गए, नहीं देने गए, दूसरा देने गए और तीसरा नहीं दिए, यानी कि और कुछ लोग तो ऐसे किए हैं कि जाके नाम पता लिख दिए और खाली कॉपी छोड़ के चले आए हैं, यानी एक दो क्वेश्चन बना दिए हैं और राम भरोसे हिंदू होटल करके चले आए हैं। तो वैसे लोगों को एकदम भारी पड़ने वाला है, ठीक है, और बार बार कॉलेज का चक्कर आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब पहले जो कॉलेज नहीं गए एग्जाम देने के लिए तो अब चक्कर लगाइए कॉलेज के, पहले बचे थे तो अब जो है दौड़िए कॉलेज। देखिए यहाँ पे कैसी कैसी कॉपियाँ जो है वो वहाँ पे रिजेक्ट की जा रही है, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो। इससे पहले चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कीजिएगा ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ शाम के 6:50 और रात के 8:50 में आपकी क्लास चल रही है, फाइनल एग्जाम का क्वेश्चन दिया जा रहा है, तो कम से कम फाइनल एग्जाम को हल्के में नहीं लेना, इसको तो हल्के में ले लिए हो, फाइनल एग्जाम को हल्के में नहीं लेना तो उस टाइम तो और भारी पड़ेगा, ठीक है। सीधे आपको क्वेश्चन पर लेकर चलते हैं। देखिए कैसा कैसा जो लोग है कॉपी लिखे हैं, यानी कि एक दो लाइन लिख दिए हैं और उसके बाद सारा का सारा कॉपी जो है वो खाली छोड़ दिए हैं और ऊपर में कुछ कुछ लिख दिए हैं, कोई लड़की का नाम लिख दिए हैं तो कोई कुछ लिख दिए हैं, ठीक है। इस तरीके से कॉपियाँ जो है वो सामने आ रही है, ठीक है। देख रहे हैं सारा कॉपी जो है छोड़ दिए हैं, एक लाइन दो लाइन लिख दिए हैं किसी तरह से और कॉपी छोड़ रहे हैं। तो ऐसे कॉपियां जो है सीधा तौर पे फेल किया जाएगा अगर आपके 30% मार्क्स नहीं बन रहे हैं तो, ठीक है। सीधे तौर पे फेल है। फेल का मतलब ये नहीं कि आपको रिजल्ट आएगा कि स्कोर कार्ड में इतना नंबर मिला है, कोई रिजल्ट नहीं आता है सेंटअप का, स्कोर कार्ड नहीं आता है, सीधे आपका एडमिट कार्ड आता है। अगर एडमिट कार्ड आ गया तो आप पास हैं, नहीं आया एडमिट कार्ड तो भैया फेल हैं, ठीक है। बस एडमिट कार्ड नहीं आया तो ये मत कीजिएगा सर कॉलेज का गलती है, मेरा एडमिट कार्ड नहीं आया या मेरे कॉलेज ने फॉर्म जमा नहीं किया। सबसे बड़ी गलती आपकी है कि आपने Sent up Exam जो है वो हल्के में दिया, अच्छा से पेपर नहीं लिखा।
जबकि क्वेश्चन पूरा आउट था। अब और कुछ लोग तो हैं जो महानुभाव थे, उनका तो पहले से मैं बताया हूँ कि वो 100% फेल है। देखिए ऐसी कॉपियाँ तो पहले से मैं बता दिया हूँ, पिछली वीडियो में बताया था कि प्रियंका चोपड़ा सन्नी देओल कॉपी तो है पहले से ही फेल होगा। पुरातत्व से क्या समझते हैं, तो मास्टर जी नहीं पढ़ाए है ना, तो मास्टर जी नहीं पढ़ाए तो वहाँ बोलेगा कि मास्टर जी नंबर भी नहीं देंगे, नहीं पढ़ाए हैं तो। मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार वर्णन कीजिए, तो मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार में राजा की पत्नी छबक छबक के नहाती थी और कपड़ा खींचती थी। ठीक है, आप भी छबक छबक के नहाइए गंगा जी में। अकबर ने जजिया कर क्यों समाप्त कर दिया, तो अकबर की गर्लफ्रेंड का नाम रजिया था और रजिया से अकबर बहुत प्यार करता था, इसलिए रजिया के कहने पर जजिया कर समाप्त कर दिया गया। ठीक है, और आपके कहने पर आपको बोर्ड एग्जाम से बाहर कर दिया जाएगा। ठीक है, और L N D, L N D college वाले तो महानुभाव देखिए रहे हैं, मेघनाथ पूरा रावण का खानदान है, मेघनाथ, मंदोदरी और रावण लंकेश। ठीक है, तो ये सभी जो है बिल्कुल फेल की कैटेगरी में है। और ये नया कॉपी जो सामने आया है, इस तरह से जो कॉपी लिख रहे हैं, एक दो क्वेश्चन लिख कर और सारी कॉपियाँ जो है सादा छोड़ रहे हैं, वो सभी फेल वाली कैटेगरी में आ रहे हैं। संजोग से अगर क्वेश्चन आंसर आपका गलत हो गया, ठीक है, अगर आपका तीस नंबर नहीं पहुँच पाया या 33 नंबर नहीं पहुंच पाया फिजिक्स केमिस्ट्री में, ठीक है, और जिसमें प्रैक्टिकल उसमें 33 नंबर नहीं पहुंच पाया तो सीधे तौर पर आप फेल होंगे। लेकिन जो अच्छे से लिखे हैं वो 100% पास होंगे, उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है। तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि जिनका एग्जाम बचा हुआ है वो सीरियस लेकर एग्जाम दें, क्योंकि बोर्ड एग्जाम की कॉपी की तरह इस बार कॉपी जो है बोर्ड ऑफिस पहुंच रही है, bihar board ऑफिस पहुंच रही है, और वही कॉपी को चेक किया जाए क्या सच में स्टूडेंट ने लिखा है या नहीं लिखा है, उसके बाद ही आपका एडमिट कार्ड तैयार किया जाएगा। यानी इस बार कॉपी जो है कचरा में नहीं जाएगा, कॉपियों की जांच जो है वो ऊपरी तरीके से की जाएगी। तो मिलते हैं क्या आपसे अगले वीडियो में। फिर से बता दें, रात के शाम के छः पचास और रात के आठ पचास में दो दो दिन टाइम में क्लास चल रही है डेली लाइव ABHISHEK Tutorial पे। फाइनल एग्जाम की तैयारी के साथ साथ आपको पीडीएफ भी दिया जा रहा है, डेली क्लास, क्लास के बाद पीडीएफ, तो जरूर जुड़ें। टेलीग्राम चैनल में लिंक है, जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्लास का लिंक भी आपको मिलता रहेगा। ठीक है, मिलते हैं गाइस आपसे अगले वीडियो में, वीडियो को शेयर जरूर करें।